Senior teacher, government senior secondary school, Adavata, panchayat समिति चिड़ावा, जिला झुंझुनू, राजस्थान। फ्रेंड्स, यूट्यूब पर आपने बहुत से वीडियो देखे होंगे, बहुत से अच्छे अच्छे टीचर्स बहुत ही अच्छे ढंग से आपको ग्रामर पढ़ाते हैं, इंग्लिश के लेसन्स पढ़ाते हैं। तो मैं भी चाहता हूं कि मैं अपने तरीके से पूरी ग्रामर को कवर करूं और आपको अंग्रेजी के लेटर से स्टार्ट करके मैं आपको ग्रामर का बड़े से बड़ा टॉपिक आपको पढ़ाऊं। लेटर से हमारे इंग्लिश की शुरुआत होती है। जी हां, ए बी सी डी इस तरह से चलते चलते जेड तक जितने भी अक्षर हैं उनको हम Letters कहते हैं। L E double T E R S, letters का मतलब होता है अक्षर और Letters का मतलब होता है पत्र। लेकिन यहां ग्रामर में मेरा कहने का मतलब है कि अक्षर, इन्हीं अक्षरों को जब हम आपस में जोड़ते हैं, उनका कॉम्बिनेशन बैठाते हैं, तो फिर बनते हैं Word. जैसे तीन Word मिलाए ए एन टी, तो एक Word बन गया एंट, चींटी। जब ए एन टी अलग अलग हैं तो इनका कोई मीनिंग नहीं होता, लेकिन जब ये तीनों Letters एक साथ समायोजित होते हैं, एक साथ लिखे जाते हैं, तो इनसे एक Word बनता है जिसका मीनिंग होता है ए एन टी, एंट, चींटी। तो फ्रेंड्स, लेटर किसको बोलते हैं? अपनी अल्फाबेट के जो अलग अलग अक्षर हैं A B C D E F Z तक, ये सभी कहलाते हैं Letters. और जब हम इन Letters को आपस में एक सिस्टमेटिक ढंग से लिख के एक इसका समूह बनाते हैं और जिसका कोई अर्थ निकले, ऐसे Letters जिनको एक साथ लिखने से जिनका कोई मीनिंग निकले, तो हम उसको बोलते हैं Word. जैसे A double P L E, apple. सबसे पहले जब हम L K G U K G class में आते हैं तो ये ही Word बच्चों को सिखाया जाता है, एप्पल। तो एप्पल में पांच Letters का कॉम्बिनेशन है, A double P L E. लेकिन जब इनको हम सिस्टमेटिक ढंग से लिखते हैं तो एक इसका अर्थ निकलता है सेब। तो जब हम Letters को आपस में सिस्टमेटिक ढंग से लिखते हैं तो उनसे बनते हैं वर्ड्स। तो इस तरह से बहुत से वर्ड्स हम देखते हैं, F A N fan, B double O K book, C A T cat, D O G dog, B R O T H E R brother, S I S T E R sister. यानी बहुत सारे ऐसे फिर वर्ड्स बनते हैं जिनके मीनिंग निकलते हैं। तो सबसे पहला हुआ letter A B C D E F G H Z तक, और फिर जिन इन Letters को जब हम अरेंज करके सिस्टमेटिक ढंग से लिखते हैं तो बनते हैं Word. और जब इन वर्ड्स को हम एक सिस्टम से लिखते हैं तो फिर बनते हैं Sentence. जैसे Ram is a good boy. तो जो राम शब्द है आर ए एम राम, तीन लेटर से मिलके एक Word बना राम, जिसका मतलब होता है किसी व्यक्ति का नाम। Is I S ये दो लेटर से मिलके बना है, जिसका अर्थ होता है होना, इज़ है। A good boy G W D good good means अच्छा B O Y boy means लड़का। तो जब इन वर्ड्स को हम एक साथ सिस्टमेटिक ढंग से लिखते हैं तो एक ये Sentence बना, Ram is a good boy, यानी राम एक अच्छा लड़का है। तो इस तरह से जब वर्ड्स को हम अरेंज करते हैं तो एक बनता है मीनिंगफुल Sentence. Sentence मीनिंगफुल भी हो सकता है और बिना मीनिंग का भी हो सकता है, लेकिन जब हम इंग्लिश में कोई पैराग्राफ लिखते हैं, लेटर लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, कोई पर, कुछ भी लिखते हैं, तो हमें मीनिंगफुल Sentence ही लिखने पड़ते हैं। जहां मीनिंगफुल Sentence नहीं होता वहां हमें एग्जाम में मार्क्स नहीं दिए जाते। तो आज हमने तीन चीजों की बात की, सबसे पहला लेटर, दूसरा Word, तीसरा Sentence. कल का जो लेसन होगा उसमें मैं आपको बताऊंगा कि Sentence मीनिंगफुल और बिना मीनिंगफुल के किस तरह से बनते हैं और कितने प्रकार के Sentence होते हैं। कल के अपने लेसन में अपना ये टॉपिक होगा। तो मुझे उम्मीद है आपको ये बहुत ही आसान तरीका पसंद आया होगा और आप इस तरह से इस ग्रामर के टॉपिक से मेरे साथ जुड़े रहेंगे। Thank you very much. Letters A B C D आगे चलते चलते जेड तक, और जब इन Letters को हम अरेंज करते हैं, इन Letters को हम जब अरेंज करते हैं, जैसे तीन Letters हैं सी ए टी, तो एक Word बन गया कैट। बी ओ वाई, इन तीन Letters को हमने अरेंज किया तो Word बन गया बॉय। डी ओ जी, तीन Letters को हमने अरेंज किया तो बन गया डॉग। इसी तरह से जब इन इन Letters को हम अरेंज करते हैं तो बनते हैं वर्ड्स। फिर जब इन वर्ड्स को हम एक सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज करते हैं तो बनते हैं sentence. For example, Ram is a good boy, Sita is a good girl. तो इन वर्ड्स को जब हमने अरेंज किया तो उनसे बना Sentence. अब Sentence कितने प्रकार के होते हैं ये मैं आपको अगले टॉपिक में बताने वाला हूं।